हिजबुल्ला ने इस्राइल के दक्षणी हाइफा के बिन्यामिना बेस पर एक बहुत बड़ा ड्रोन अटेक किया इस हमले में इस्राइल के एर डिफेंस सिस्टम में मौजूद खामियों की कलाई खोल कर रख दी वो इसलिए क्योंकि जिस वक्त ये हमला हुआ उस वक्त इस्राइल का कोई भी एर डिफेंस सिस्टम हिजबुला के ड्रोन को इंटरसेप्ट नहीं कर पाया और दबे पाउं इस ड्रोन ने फटने से पहले बिन्यामिना बेस पर एक मिसाइल फायर कर दी जिसमें 60 से ज्यादा सैनिक घायल हुए और 4 सैनिकों की जान चली गई इस हमले ने इस्राइल की ताकत पर बट्टा तो लगाया ही साथ ही ये सवाल भी खड़ा किया कि क्या IDF हिजबुला के ड्रोन के आगे लाचार है और आखिर कैसे हिजबुला के ये ड्रोन हाइफा के इतनी भीतर तक घुसाए तो आपको बता दें कि टाइमस ओफ इसराइल का कहना है कि ये ड्रोन आइरन डोम को चकमा दे कर हाइफा में घुसा इस ड्रोन को एरान में अबाबिल्टी के नाम से जाना जाता है आपको बता दें कि मिरसाद वन ड्रोन 120 किलोमेटर की दूरी तक उडान भर सकता है और इसकी रफतार 370 किलोमेटर प्रती घंटा तक जा सकती है ये ड्रोन 40 किलो विसफो टक ले जाने में सक्षम है और 3000 मीटर की उचाई तक ये उडान भर सकता है बड़ी बात ये है कि इससे पहले 11 अपरेल 2024 को हिजगुला का एक ड्रोन चुपचाप पश्चमी गलीली में करीम 9 मिनट तक मंडराता रहा था और इसके बाद ये ड्रोन सुरक्षित दक्षणी लेबनान लोटाया था हाला कि हालिया घटना को लेकर इसराइली मीडिया का कहना है कि हिजगुला ने हाइफा पर दो ड्रोन दागे थे दोनों को ही आईडियाफ के रेडार ने चिन्हित कर लिया था इन में से एक ड्रोन को हाइफा के तट पर मार गिराया जबकि दूसरा ड्रोन रेडार से बच निकला और बिन्यामिना बेस पर जाफटा टाइमस ओफ इसराइल का कहना है कि इस ड्रोन के पीछे इसराइली जेट्स और हेलिकॉप्टर भागे थे लेकिन ये रेडार से बच निकला और आईडिएफ इसे ट्रैक नहीं कर पाई वहीं कुछ जानकारों का कहना है कि इसराइल के एर डिफेंस सिस्टम को उलजाने के लिए हिजबुला ने एक साथ कई रॉकेट्स दागे और इन रॉकेट्स के बीच में उसने ये ड्रोन भी फायर किये ताकि आईरेंड डोम इन रॉकेट्स को इंटरसेप्ट करने में उलज जाए और पीछे से ये ड्रोन हाइफर तक पहुँचे वहीं इसराइली एर फोर्स का कहना है कि ये ड्रोन उत्तर पूर वेकर के करीब 48 किलोमीटर की दूरी पर रेडार से गायब हो गया था और आईडियफ को लगा कि ये ड्रोन क्रैश हो गया लेकिन आदा घंटे के भीतर जब ये ड्रोन हाइफर के बेस पर हमला कर रहा था तो उस वक्त ये दोबारा आईडियफ के रेडार पर नजार आया और उस वक्त हवाई हमले का कोई सायरन नहीं बजा जिससे आईडियफ ड्रम में पड़ गई आपको बता दे कि अभी तक हिजगुला ने इसराइल पर 1200 से ज्यादा ड्रोन्स फायर किये हैं जिन में से 221 ड्रोन इसराइल के एर डिफेंस में घुसाए थे वहीं इसराइल के आलमा रिसर्च इंस्टिट्यूट का कहना है कि उत्तरी बॉर्डर से करीब 596 ड्रोन पार करने की घटनाएं सामने आई है वहीं दूसरी तरफ इसको लेकर तैलाविव में इंस्टिट्यूट ऑफ नैशनल सेक्योरिटी स्टडीज के रिसर्चर डॉक्टर येहुशुओ केलिस्की ने BBC को बताया कि इन में से अधिकतर ड्रोन्स इरान दुआरा बनाए गए है और लेबनान में हिजबुल्ला को सप्लाई किये है इरानी ड्रोन्स का रेडार सिगनेचर छोटा होता है और ये कम उचाई पर उड़ सकते है जिससे शुरुवाती तोर पर इन्हें पहचान ना मुश्किल है कई बार तो इन्हें पक्षी समझ कर एर डिफेंस सिस्टम भ्रमित हो सकता है ये बेहद ही धीमी रफ्तार से उड़ते हैं जिसकी वज़ा से इन्हें इंटरसेप्ट करना मुश्किल है ये लड़ाकु जेट की स्पीड 900 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्तार के मुकाबले 200 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्तार से उड़ान भरते हैं और इस सब के बीच ये कहना गलत नहीं होगा कि इसराइल को जल से जल हिजबुला के इन ड्रोन्स का कोई टिकाऊ और मजबूत तो ढूनना होगा और इसराइल ऐसा करने में काम्याब होता है तो हिजबुला के साथ इस बार इसराइल की जंग की दिशा और दशा बदल सकती है